चलिए उस तो बात करते हैं इस एक और नई कोशिन के बारे में इस कोशिन में एक्जामना ने का किसी वस्तु को 1729 रुपे में बेचने पर रोहिनी को 30% की हानी हुई 16% का लाप पराप्त करने के लिए उससे वस्तु को किस मुल्य पर बेचना चाहिए तो चलिए आईए इस सॉल करते हैं देखे उसने क्या दे रखा है विकरे मुल्य दे रखा है 1729 यह विकरे मुल्य दे रखा है और कहरा है कि इसमें इसको 30% की हानी हुई है और उसे 16% का प्रॉफिट चाहिए तो सिंपल सी बाता करना चाहते हैं तो इस तरह का जब भी कोशन आई तो जो हानी दिरिकी उसको सो में से माइनस कीजिए और इसको डिवाइड कर दी और इंटू में क्या लिग दीजिए जो प्रॉफिट निकालना है उसमें सो एड करके इसको यह लिग दीजिए तो यह आपका कटेगा यह 10 हो जाएगा यह 7 दूनी 14 हो जाएगा आपका 7, 24, 28, 7, 9, 6 होगा यानि कि 2, 4, 7 को 1, 1, 6 से आप मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह जाएगा 6, 7, 42, 4, 6, 24, 24, 28, 28, 28, 29, 29, 29, 29, 29, 29, 30, 40 तो इसके बार कितना हो जाएगा आपका साथ चार दो फिर यो जाएगा आपका साथ चार दो एड़ दरेंगे तो दो पंदरा पंदरा आठ आठ चार बारा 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 अरचा सोला तो ये कितना होगा आपका चार दूच्छे साथ आठ और दो पॉइंट 25.2 यानि कि option जो C होगा वो इस question के लिए correct होगा एक बार फि को स्वाइब करता है तो सेल्ग पर फिर इपरों किन्डander हों में क्या है तो प्रोफिक युब्र को स्वाली एयु है और मिज वाली वैली को मेर मैं माइनस कर दूआखा तो मेरे पास में cost price जाएगा तो मुझे cost price चाहिए तो इसमें क्या हुआ 30% की हा नहीं है 30% आगर समें minus करूँगा sold करने के बाद मेरे पास नया cost price जाएगा इसमें फिर चाहिए मुझे profit पे 100 से उपर multiply करूँगा 100 से नीची multiply आगा तो 16% का profit चाहिए अब मुझे चाहिए क्या profit यानि कि ये cost price पे आगा है तो 16 में उपर हैड करूँगा तो मेरे पास 1729 इन्टू में 100 बाय में कितना हो जाएगा 70 इन्टू में 116 बाय में 100 हो जाएगा इससे ये value कर जाएगी same इससे काटने के तो 10 जाएगा ये कितना हो जाएगा 7, 2, 14 और 7, 4, 28 और 7, 7, 49 ये हो जाएगा आपका 247 इन्टू में 116 बाय में आपका 10 करेंगे तो option जो C होगा वो इस question के लिए correct answer आएगा I hope आप सब भी question समझ में आया होगा